नमस्कार, Reena's Food Corner में आपका स्वागत है। आज बेसन की सब्जी का रिव्यू लेकर के आई हूँ, जिसे मैंने टमाटर से न बना करके दही से बनाया है और साथ में आलू भी डाला है। आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं। सबसे पहले एक कढ़ाई ले लें, उसमें तीन चम्मच सरसों तेल ले, आप घी से भी बना सकते हैं। आधा चम्मच पंचफोरन, आधा चम्मच जीरा, एक चुटकी हींग, स्वाद अनुसार हरी मिर्च और सूखी लाल मिर्च, एक एक चम्मच अदरक और लहसुन को क्रश करके मैंने इसमें डाला है। इसे एक मिनट के लिए भून लें, जिससे लहसुन का कच्चापन चला जाएगा। कुछ फ्रेश करी पत्ते डाल दें और एक से डेढ़ मिनट के लिए इन्हें भूनें। इसमें बारीक कटा हुआ प्याज डाल दें, आप बिना प्याज का भी बना सकते हैं। ढाई से तीन मिनट प्याज को भूनें। इसे ढक करके भूनें तो बहुत ही जल्दी बन जाता है। इस बीच आलू को पहले छील लें, उसको कट कर लें छोटे-छोटे टुकड़े में और उसे पानी में रखें, जिससे कालापन नहीं होगा। जब प्याज थोड़ा भून जाए तो इस आलू को डालेंगे पानी निकाल कर। अब इस स्टेज में आलू को डाल दें। सात से आठ मिनट के लिए आलू को भूनें लो फ्लेम करके और इसे ढक करके रखें और बीच-बीच में इसे चलाएंगे। अब इस स्टेज में एक चम्मच हल्दी और स्वादानुसार नमक डाल दें। अच्छी तरह से इसे मिला दें। अभी तक मैंने सात मिनट के लिए आलू को कुक किया है। अब आलू को साइड करें, बीच में मसाले डालेंगे। जैसे कलरफुल करने के लिए एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च, डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर। पहले मसाले को सेंटर में भुने, फिर आलू मिला करके इन्हें भुने लगभग एक मिनट के लिए। ध्यान रहे मसाले जलने नहीं चाहिए, नहीं तो सब्जी का टेस्ट खराब हो जाता है। आलू थ्री फोर्थ भून गए हैं। अब इस स्टेज में भी खा सकते हैं या फिर आप इस वक्त टमाटर डाल सकते हैं। मैंने दो बड़े चम्मच से दही डाला है और इसे लगातार चलाएंगे, जिससे दही फटेगा नहीं। दही को आलू के साथ मिला करके अच्छी तरह से इन्हें भूनें। लगभग आठ से दस मिनट के लिए इन्हें भूनें लो फ्लेम करके। दही जब बॉईल हो जाता है तो आप इसे ढक दें। अब दही फटेगा नहीं। दही को हम इतना भूनते हैं जिससे ये दही सूख जाता है। अब एक आलू को दबा करके देखते हैं, देखिए गल गया है, मीन्स कुक हो गया है। जिस तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए उतना पानी डाल दें। ढक करके इसे दो तीन बॉईल करें। आप इस स्टेज में भी आलू की सब्ज़ी खा सकते हैं। मेरे पास कुछ तले हुए गट्टे हैं। गट्टे कैसे बनाते हैं उसका भी वीडियो आप देख सकते हैं, उसका लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में है। अब जब बॉईल हो जाता है पानी तो आप इसमें गट्टे डाल सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि गट्टे दही वाले जब बनाते हैं तो आलू डालें, आलू डालना ऑप्शनल है। लास्ट में इसमें गरम मसाला डालते हैं लगभग आधा चम्मच, जिससे टेस्ट बढ़ जाता है।
आप इस वक्त गट्टे भी डाल सकते हैं तो दही वाले गट्टे बन जाएंगे। गट्टे जब डालते हैं तो चार से पाँच मिनट के लिए इसे बॉईल करें ढक करके। सब्जी बन गई है। बहुत सारी मैंने बेसन की रेसिपी दी है। सब्जी कैसी बनी है थोड़ी सी लेकर के टेस्ट कर लेते हैं। जैसे चीला से भी मैंने बेसन की सब्जी बनाई थी, वो भी बहुत अच्छा लगा था। दही वाले Gatte ki Sabji भी मैंने बनाई है और बिना दही वाले भी मैंने Gatte ki Sabji बनाई है। और मैंने Jhunka- Bhakri भी बनाया है और besan ki chutney भी बनाई है। लेकिन आपके टेस्ट वर्ड के हिसाब से देखा जाए तो अलग ही हो सकता है। लेकिन बिना दही वाला जो Gatte ki Sabji मैंने बनाई थी वो सबसे अच्छी बनी थी। थोड़ा सा धनिया पत्ता और कुछ आपके पास पुदीने के पत्ते हों तो उसको भी डाल दें। एक चुटकी कसूरी मेथी और स्वादानुसार इसमें घी डाल दें। और भी जायका बढ़ाना हो तो गैस ऑफ कर दें। मीन्स जब सब्जी बन जाती है तो नेचुरली ये गैस ऑफ करेंगे ही। आप उसमें किचन किंग या फिर मैगी मसाला डालें, जिससे टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। सभी सब्जी अच्छी बनती है, लेकिन टेस्ट पे डिपेंड करता है कौन सा आपको अच्छा लगेगा। आलू गट्टे वाली भी सब्जी आज जो मैंने बनाया है वो भी बहुत ही अच्छी बनी है। बारिश के दिनों में हरी सब्जी खाने का मन ना करे तो कभी-कभी आप ये गट्टे वाली सब्जी आलू के साथ बनाएं तो बहुत ही अच्छी लगेगी, क्योंकि बेसन और आलू सबके घरों में रहता है। इसे सर्विंग बाउल में निकाल लें। इसे रोटी चावल किसी के साथ भी खाया जा सकता है। बहुत ही अच्छी सब्जी बनी है। और हाँ, आपको वीडियो कैसा लगा, यदि पसंद आया होगा तो इसे लाइक करें। आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन रीज़न पक्का दें। तो अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and thanks for watching.